हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े digital platform GPAT DISCUSSION CENTER में। तो जैसे कि दोस्तों आपको पता ही है और आप इसका एंजॉय भी कर रहे हैं, हम लोगों ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग लेक्चर सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें हम लोग प्री फार्मुलेशन स्टडीज़ के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और उसके बाद टैबलेट चैप्टर के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुके हैं। जितने भी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, जिस जिस एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे वो ड्रग इंस्पेक्टर एग्जाम हो, चाहे GPAT एग्जाम हो, चाहे गेट एग्जाम हो या NIPER JEE हो या फिर PHARMACIST एग्जाम हो, हर एग्जाम से लिए गए क्वेश्चंस का टॉपिक वाइज और टॉपिक में से भी अगर बात करें, टॉपिक के अंदर से भी सब टॉपिक से क्वेश्चन को, क्वेश्चंस को डिस्कस कराया गया। तो आप लोगों का जो रिस्पांस मिला हमें इस सीरीज को लेकर, उसके लिए आप लोगों के लिए दिल से thank you. तो आप इसी तरीके से इस सीरीज को एंजॉय करते रहिए और इसी सीरीज के कंटिन्यू करते हुए हम आज बात करने वाले हैं कैप्सूल डोजेस फॉर्म के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन, जिसमें आज रहने वाला हमारे पास पार्ट वन। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर ये कैप्सूल के जो क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बहुत बार रिपीटेशन भी हुआ है क्वेश्चंस में, हम रिपीटेशन को भी देखेंगे, मेंशन करेंगे और साथ ही साथ उनके पॉसिबल डिस्क्रिप्शन क्या हो सकते हैं, पॉसिबल आंसर्स क्या हो सकते हैं, उन पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। चलिए तो यहाँ पर बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन, सिंपल उनके लिए जो पढ़ाई करते हैं, सिंपल उनके लिए जो पढ़ाई करते हैं, जो नॉलेज रखते हैं, कठिन उनके लिए जो दूर भागते हैं पढ़ाई से। तो दोस्तों आप सभी लोग, आप सभी लोग ये मान के चलिए, अगर थोड़ा सा हम पढ़ाई पर फोकस करेंगे तो दुनिया का कोई सा भी एग्जाम हो, चाहे वो फार्मा का एग्जाम हो, चाहे दूसरे फील्ड का एग्जाम हो, आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, यहाँ पर देखिए, the term capsula is derived from capsula, the term capsule is derived from the capsula which is a, हमें पता है जो टर्म कैप्सूल है वो कहाँ से, किस वर्ड से लिया गया है, कैप्सुला वर्ड से लिया गया है। और कैप्सुला वर्ड किस लैंग्वेज का वर्ड है? Option A Greek term, option B Spanish term, option C Latin term और ऑप्शन डी फ्रेंच टर्म। तो हम यहाँ पर देखेंगे हमारे जो ज़्यादातर टर्मिनोलॉजी है, अगर हम बात करें तो कहाँ से लिया गया है, लैटिन लैंग्वेज से लिया गया है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि ये भी क्या होगा, लैटिन टर्म होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हमारे पास, correct answer is C. Yes, correct answer क्या होगा हमारे पास, सी। चलिए तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। The correct statement with respect to hard gelatin capsule, ये भी बड़ा सिंपल क्वेश्चन है और कितने सारे एग्जाम्स में पूछा गया है, देखेंगे हम, बहुत सारे एग्जाम्स में रिपीटेशन हुआ है इसका। तो हार्ड जिलेटिन कैप्सूल, देखिए कैप्सूल दो ता-, दो टाइप के होते हैं, जैसे कि आपको पता होगा, एक सॉफ्ट जिलेटिन और hard gelatin. Hard gelatin, soft gelatin होता है सिंगल पीस कैप्सूल होता है, जबकि हार्ड जिलेटिन कैप्सूल होता है वो टू पीस कैप्सूल होता है। तो यहाँ पर दो पार्ट होते हैं इसके, एक बॉडी पार्ट होता है और कैप पार्ट होता है। चलिए उसके हिसाब से ऑप्शंस हैं।
Body is longer, option A, cap is longer, option B, option C both are equal, option C body is shorter and wider. चलिए तो हम देखते हैं, थोड़ा सा हमारे दिमाग में एक इमेज आती है, कैप्सूल की इमेज आती है। तो कैप्सूल के हमारे पास टू पार्ट्स थे। अगर हम देखें कैप्सूल के पार्ट्स को डिस्कस करें तो कैप्सूल जो शेल होता है, कैप्सूल के जो पार्ट्स होते हैं उसमें देखेंगे एक पार्ट ये हो गया आपका, ये ऊपर का पार्ट है और ये नीचे का पार्ट है। ऊपर का पार्ट जो है होता है आपका क्या कहलाता है, कैप कहलाता है, इसको हम कैप बोलते हैं। और नीचे के पार्ट को क्या बोलते हैं, बॉडी बोलते हैं। तो देखिए इस स्ट्रक्चर से, इस डायग्राम से आपको समझ में आ रहा हो कौन सा पार्ट शॉर्टर है, कौन सा पार्ट लॉन्गर है। तो यहाँ पर देखेंगे कैप पार्ट जो होता है वो स्मॉल पार्ट रहता है या शॉर्टर पार्ट कह सकते हैं इसको, और ये आपका बॉडी पार्ट होता है लॉन्गर पार्ट होता है। कौन कैसा होता है, लॉन्गर पार्ट। तो यहाँ पर ऑप्शंस को मैच करते हैं, body is longer, cap is longer, cap तो होगा नहीं, बोथ आर इक्वल नहीं हो सकते, बॉडी is shorter ये भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पर करेक्ट, करेक्ट आंसर क्या आ गया हमारे पास, बॉडी is longer. देखिए इमेज के हिसाब से क्लियर जो आंसर हमारे पास हो रहा है वो क्या आ रहा है, बॉडी is longer. Yes, तो करेक्ट आंसर क्या है, A, A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Convenient dosage form to deliver the pellets और ग्रेनुलर मटेरियल ओरली, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। मतलब यहाँ पर कैप्सूल जो डोजेस फॉर्म होता है एक ऐसा डोजेस फॉर्म होता है जो डिफरेंट टाइप के डोजेस फॉर्म्स को भी डिलीवर करा सकता है। जैसे कैप्सूल पाउडर, पाउडर भी एक तरीके का डोजेस फॉर्म है। अगर हम बात करें, अगर हम बात करेंगे कैप्सूल के लिए बात करेंगे तो एक पाउडर को डिलीवर करा सकता है, ग्रेनुल्स को डिलीवर करा सकता है, पैलेट्स को डिलीवर करा सकता है, माइक्रो कैप्सूल्स को डिलीवर करा सकता है, ऑयली सस्पेंशन को डिलीवर करा सकता है, ओके, थिक्सोट्रॉपिक मटेरियल को करा सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें माइक्रो टैबलेट्स को भी करा सकता है, स्मॉल साइज की टैबलेट्स। तो एक्चुअल में अगर हम बात करें जो कैप्सूल जो होता है एक कंटेनर टाइप का डोजेस फॉर्म होता है, कंटेनर टाइप का। तो कैप्सूल का जो वर्ड मीनिंग होता है, जो कैप्सूला वर्ड का मीनिंग हम लोगों ने अभी देखा था, कैप्सूला कहाँ से किस लैंग्वेज से था, लैटिन लैंग्वेज से लिया गया था। लेकिन उसका जो, जिसको वास्तविक जो स्मॉल, जो उस पर जो, जो मीनिंग था उसका स्मॉल बॉक्स या फिर फिक्स्ड वॉल्यूम, ये दो मीनिंग होते हैं। तो बॉक्स लाइक या कंटेनर लाइक आपका डोजेस फॉर्म होता है, तो इसमें आप कुछ भी फिल करके आप डिलीवर करा सकते हैं, बशर्ते एक्वस प्रिपरेशन ना हो, ड्राई प्रिपरेशन हो, और अगर लिक्विड प्रिपरेशन होती है तो उसमें वाटर नहीं होना चाहिए। तो powder, granules, pellet, micro capsule, oily suspension को डिलीवर कराने के लिए हम कैप्सूल का यूज करते हैं। तो यहां पर अगर देखें तो ये दिया है option C layer tablet, option B, option D compress tablet, तो ये दोनों होंगे नहीं।
तो अपने आप में डोजेस फॉर्म है। अब यहाँ पर हमारे पास मुद्दा फंसता, मैंने बोला कैप्सूल, तो दो टाइप के कैप्सूल दिए गए हैं यहाँ पे, हार्ड जिलेटिन और सॉफ्ट जिलेटिन, दोनों टाइप के कैप्सूल यहाँ पर दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल यहाँ पर क्वेश्चन के हिसाब से देखें तो क्या पूछा है, ग्रेनुलर और पैलेट्स मटेरियल। तो सॉफ्ट जिलेटिन जो आपका जो कैप्सूल्स होता है, एसजीसी के नाम से इसको भी जानते हैं, शॉर्ट में एसजीसी भी बोला जाता है। ये सॉफ्ट जिलेटिन जो कैप्सूल होता है स्पेशली किसके लिए हम यूटिलाइज करते हैं, लिक्विड मटेरियल की फिलिंग के लिए हम इसको यूज करते हैं। किसके लिए, लिक्विड मटेरियल के लिए। और यदि हम क्वेश्चन के हिसाब से देखें तो यहाँ पर किसके बारे में बात की गई है, पैलेट्स और ग्रेनुलर मटेरियल के बारे में बात की है। तो ग्रेनुल, सॉलिड मटेरियल के लिए हम कौन सा यूज करते हैं, हार्ड मटेरियल यूज करते हैं। किसके लिए, सॉलिड के लिए। हमारे जो पैलेट्स और ग्रेनुल्स कैसे होते हैं, हार्ड होते हैं। तो उसके हिसाब से अगर हम बात करें तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, हमारा correct answer A, A is the right answer. Okay, तो इतना डिस्क्रिप्शन इसलिए क्योंकि इस क्वेश्चन के थ्रू हमने बहुत सारी चीजों को देख लिया कि कैप्सूल किस टाइप के डोजेस हमको डिलीवर, किस टाइप के मटेरियल को डिलीवर करा सकता है और कौन सा कैप्सूल किस टाइप के मटेरियल को डिलीवर कराता है। Hard gelatin capsule usually solid material की डिलीवरी के लिए यूज करते हैं और soft gelatin, soft gelatin capsule हम यूजुअली लिक्विड मटेरियल की डिलीवरी के लिए हम यूज करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि हार्ड जिलेटिन कैप्सूल में केवल, केवल और केवल सॉलिड यूज कर सकते हैं, हम लिक्विड भी यूज कर सकते हैं। और साथ ही साथ सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में ऐसा कोई कंपल्सन नहीं है, केवल लिक्विड यूज कर सकते हैं। स्पेशल कंडीशन प्रोवाइड करके हम सॉलिड मटेरियल भी हम फिल कर सकते हैं और उसको डिलीवर करा सकते हैं। चलिए आंसर चेक करते हैं, करेक्ट आंसर क्या होने वाला है हमारे पास, करेक्ट आंसर ए। यस, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए, कैप्सूल्स नॉर्मली, देखिए क्वेश्चन बड़ा अच्छा है। Capsule normally fall into two main drug categories which are the, अरे वाह, ये कैप्सूल्स के टाइप पूछे गए, इससे सिंपल कुछ क्वेश्चन कुछ नहीं हो सकता। दो तीन क्वेश्चन से लास्ट क्वेश्चन को ही डिस्कस कर लिया हमने, कैप्सूल के कितने टाइप होते हैं। तो ये देखिए सीजीएचएस एग्जाम में पूछा गया था कि कैप्सूल्स के टाइप्स क्या होते हैं। Capsules normally fall into two main drug categories which are hard gelatin capsule and soft gelatin capsules, hard gelatin capsule and layered capsule, soft gelatin capsule and compressed capsule, compressed and layered capsules. तो देखिए लेयर्ड कैप्सूल्स और कंप्रेस्ड कैप्सूल्स का एग्जिस्टेंस तो होता नहीं है, मैं आपको बता दूं। तो यहां पर केवल दो टाइप के कैप्सूल्स होते हैं, एक हार्ड जिलेटिन कैप्सूल होता है और दूसरा कैसा होता है, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल। कैसा, हार्ड और soft gelatin. Hard gelatin capsule जो होता है उसका जो कह सकते हैं उसकी जो टेक्सचर होता है वो थोड़ा रिजिड होता है, उसको टच करेंगे तो आपको हार्डनेस फील होगा। लेकिन वहीं सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल को आप टच करेंगे तो उसमें सॉफ्टनेस रहती है। इसका कारण क्या होता है, variation in the plasticiser. Hard gelatin capsule में प्लास्टिसाइजर का कंटेंट जो होता है, प्लास्टिसाइजर, प्लास्टिसाइजर का जो रेशो होता है उसको हम सॉफ्टनर भी बोलते हैं, कम होता है। जबकि जो आपका सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल रहता है उसमें प्लास्टिसाइजर का कंपोनेंट क्या होता है, ज़्यादा होता है, इसलिए वो सॉफ्ट होता है। तो चलिए करेक्ट आंसर क्या होने वाला हमारे पास, correct answer is A. Okay, correct answer क्या हो गया, हमें ए आंसर मिल गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Capsules are which type of dosage form. देखिए अभी सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आ रहे हैं। कैप्सूल किस टाइप का डोजेस फॉर्म होता है? एमपी PHARMACIST एग्जाम में पूछा गया था, कैसा डोजेस फॉर्म। सोचिए, जिसने अगर फार्मा किया होगा तो उसको ये ना पता होगा कि कैप्सूल किस टाइप का डोजेस फॉर्म है, तो उसका फार्मा करना बेकार चला जाएगा। कैप्सूल आपने देखते साथ ही फटाफट फटाफट आंसर किस पे हाथ रख दिया, किस पर? Solid dosage form. लेकिन पहले हमें इस पर जानने से पहले हमें देखना पड़ेगा और ऑप्शंस क्या-क्या हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी हम एमसीक्यू सॉल्व करते हैं तब हमें दूसरे को, ऑप्शंस को भी देखना है। एग्जैक्ट आंसर है, हमें पता है कि सॉलिड डोजेस फॉर्म होता है, लेकिन दूसरे ऑप्शंस को क्रॉस करना है। तो लिक्विड डोजेस फॉर्म कैटेगरी में आता नहीं, लिक्विड डोजेस फॉर्म की कंसिस्टेंसी लिक्विड होती है, सेमी सॉलिड में भी नहीं आता और गैसेस डोजेस फॉर्म नहीं आता। लिक्विड डोजेस फॉर्म में आपके सिरप, सस्पेंशन, इमल्शन आते हैं, सेमी सॉलिड में आपके ऑइंटमेंट, पेस्ट, क्रीम्स आते हैं और गैसियस में आपके, आपके कौन आता है, आपका एरोसॉल प्रिपरेशंस आती है। तो यहाँ पर सॉलिड डोजेस फॉर्म के बारे में अगर बात करें तो सॉलिड डोजेस फॉर्म में आपके capsules, tablets, pellets, granules, powders, ये सब प्रिपरेशंस आती हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ए, सॉलिड डोजेस फॉर्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब थोड़ा सा टफ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये सिंपल क्वेश्चन थे। Green bone is a source of, आपको पता है कि कैप्सूल्स को बनाने के लिए आपको जिलेटिन की रिक्वायरमेंट होती है। जिलेटिन अगर नहीं होगा तो कैप्सूल हमारा प्रिपेयर नहीं होगा, क्योंकि जिलेटिन जो होता है आपका कैप्सूल में, जो आपका जो मेन, ये अगर देखें बात करें कैप्सूल जो शेल जो बन रहा है, ये कैप्सूल का शेल बोलते हैं इसको, कैप्सूल शेल, इसका जो फिल्म फॉर्मर एजेंट होता है, कौन? Film former, main film former agent जो होता है वो कौन होता है आपका? आपका जिलेटिन होता है। तो जिलेटिन आपके एनिमल सोर्स से ऑब्टेन करते हैं। किससे ऑब्टेन करते हैं दोस्तों? एनिमल सोर्सेस से ऑब्टेन किया जाता है। एनिमल सोर्सेस में अगर बात करें तो किससे करेंगे हम, किससे ऑब्टेन करते हैं? अगर हम देखें तो frozen pork, frozen pork, calf skin, bones, pork skin, इन सबसे ऑब्टेन किया जाता है। मतलब आपके बायोलॉजिकल सोर्स से ऑब्टेन करते हैं। इसका क्या करते हैं हम, हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन करते हैं एसिड की प्रेजेंस में या फिर बेस की प्रेजेंस में। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये नहीं है कि किससे हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन करते हैं, यहाँ पर पूछा है कि ग्रीन बॉन जो हम यूज करते हैं, ग्रीन बॉन जो हम यूज करते हैं उससे कौन सा जिलेटिन ऑब्टेन होता है, या फिर green bone is the source of, किस टाइप के जिलेटिन का सोर्स है। तो हमारे पास दो टाइप के जिलेटिन होते हैं, टाइप ए जिलेटिन होता है और टाइप बी जिलेटिन होता है। टाइप ए जिलेटिन जो होता है वो एसिड ट्रीटमेंट से ऑब्टेन करते हैं और जो टाइप बी जिलेटिन होता है वो एल्कलाइन ट्रीटमेंट से ऑब्टेन करते हैं। तो टाइप बी जिलेटिन जो होता है, अगर हम बात करें तो type B gelatin is the, uh, type B gelatin का जो सोर्स होता है वो कौन होता है आपका? ग्रीन बॉन होता है। याद रखना क्या होता है, ग्रीन बॉन, बी से बॉन और बी से टाइप बी, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। बी से बॉन, बी से टाइप बी।
तो याद रख लेना इसको। Green bone is the source of type B gelatin. किसका सोर्स होता है? टाइप बी जिलेटिन का सोर्स होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बड़ा अच्छा क्वेश्चन आ गया। Isoelectric point of type A gelatin. जैसे मैंने आपको बताया दो टाइप के जिलेटिन होते हैं। जिलेटिन मतलब प्रोटीन, प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है जैसे कि आपको पता है। और कोई भी प्रोटीन मॉलिक्यूल जो होता है, प्रोटीन जो भी होता है वो क्या होता है? ज्विटर आयन, ज्विटर आयन होता है। अब ज्विटर आयन क्या होता है? ज्विटर आयन समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि टाइप ए जो जिलेटिन होता है बेसिकली होता क्या है। पहले हम ज्विटर आयन पर भी आएंगे। टाइप ए जिलेटिन जो होता है आपका पिग स्किन को, ध्यान दीजिएगा, पॉर्क स्किन को एसिड से ट्रीट करके हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन के थ्रू हम इसको ऑब्टेन करते हैं। मतलब आपकी जो, जो पॉर्क स्किन होती है उसको एसिड से ट्रीट करोगे, ट्रीट करना है, उसका हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन होगा, तब उसके बाद जो आपको ऑब्टेन होगा वो टाइप ए जिलेटिन होगा। और टाइप ए जिलेटिन का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जो मिलता है बेसिक पीएच पर मिलता है। अब आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है अब इसको समझते हैं। अब यहां पर ज्विटर आयन आता है। तो ज्विटर आयन क्या होता है कि जब प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है, आपको पता है प्रोटीन मॉलिक्यूल मतलब अमाइनो एसिड से मिलकर बना है। किससे बना? Amino acid. Amino acid मिलकर क्या बनाते हैं? प्रोटीन्स बनाते हैं। डिफरेंट टाइप के अमाइनो एसिड्स मिल जाएंगे तो प्रोटीन्स बनाएंगे। तो अमाइनो एसिड्स के पास आपने देखा होगा आपने NH2 group भी रहता है और COOH group भी रहता है। मतलब NH2 group के कारण इस पर पॉजिटिव चार्ज हो सकता है और COOH group के कारण इसका निगेटिव चार्ज हो सकता है। मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्ज होते हैं, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्ज इसके ऊपर होते हैं। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कभी कभार कम होते हैं या कभी कभार ज्यादा भी हो सकते हैं, कभी कम हो सकते हैं, कभी ज्यादा हो सकते हैं। लेकिन एक पर्टिकुलर पीएच पर ये जो आपके पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं किसी पर्टिकुलर पीएच पर। किसी पर्टिकुलर पीएच पर अगर हम बात करें, किसी पर्टिकुलर पीएच पर, क्योंकि पीएच क्या करता है, आयोनाइजेशन को प्रमोट करता है। आपको पता है पीएच का इंपैक्ट होता है, आयोनाइजेशन पर इंपैक्ट होता है। तो किसी पर्टिकुलर पीएच पर इन दोनों पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज इक्वल हो जाते हैं। तो उस समय जो प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है उस प्रोटीन मॉलिक्यूल को हम बोल देते हैं ज्विटर आयन। और इस पीएच को हम बोलते हैं, इस जो पर्टिकुलर पीएच के बारे में बात करें, इस पीएच को बोलते हैं हम आइसोइलेक्ट्रिक पीएच। हर प्रोटीन, हर अमाइनो एसिड की अपनी एक यूनिक होती है आइसोइलेक्ट्रिक पीएच। इस आइसोइलेक्ट्रिक पीएच का मतलब यह होता है कि इस आइसोइलेक्ट्रिक पीएच पर पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन इक्वल हैं। तो यदि उस मॉलिक्यूल की इलेक्ट्रोफोरेसिस की जाए, ध्यान दीजिएगा बच्चों, यदि उस मॉलिक्यूल की इलेक्ट्रोफोरेसिस की जाए तो वो मॉलिक्यूल का मूवमेंट क्या होगा, नहीं होगा, मतलब मूवमेंट निल रहेगा। तो उस पीएच को बोलते हैं आइसोइलेक्ट्रिक पीएच, मतलब net movement of the molecules जीरो, नेट मूवमेंट जो होगा जीरो होगा क्योंकि आइसोइलेक्ट्रिक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ऑप्शंस अगर हम देखें पीएच 7.0 मैंने बताया था आपका बेसिक पीएच पर आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट आता है। तो यहाँ पर देखेंगे पीएच सेवन, पीएच सेवन मतलब आपकी न्यूट्रल पीएच है, पीएच 4.7 ये एसिडिक पीएच है, पीएच 7.4 ये भी नियर अबाउट टू न्यूट्रल है, लेकिन मैंने आपको बताया था ये बेसिक पीएच पर इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट मिलता है। तो इसका बेसिक पीएच क्या दिख रही है आपको, पीएच 9.0, मतलब पीएच 9.0 पर इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पीएच मिलेगी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, C, C is the right answer. चलिए आंसर चेक करते हैं। Yes, C is the right answer. तो दोस्तों डेफिनेटली आपको कैप्सूल की सारी चीजें धीरे-धीरे करके क्लियर होती चली जाएँगी और आप कैप्सूल में एक तरीके से बोलेंगे मास्टर बन जाएँगे। जैसे टैब, टैबलेट और प्री फॉर्मुलेशन स्टडी में आप एकदम से मास्टर बन गए, उसी तरीके से आप कैप्सूल में भी डेफिनेटली एक कह सकते हैं कि एक, एक अच्छा नॉलेज का लेवल आप अचीव कर पाएँगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, चलिए ये भी आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से लिया गया है। Which of the following is the isoelectric pH point of type B gelatin. देखिए ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था और ये क्वेश्चन GPAT 2018 में पूछा गया था। तो इतना सिंपल क्वेश्चन आता है, आपके लिए सिंपल है लेकिन बिना पढ़ने वालों के लिए टफ ही होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ टाइप बी जिलेटिन के बारे में बता दें कि दूसरा टाइप का जिलेटिन होता है जो कि जिसमें हम क्या करते हैं, जो ग्रीन बॉन का बोला था, बॉन या फिर काफ स्किन, बॉन या फिर काफ स्किन का क्या करते हैं, काफ स्किन जो रहती है बछड़े की स्किन रहती है, उसका हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन करते हैं, हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन, एक्सट्रैक्शन करते हैं in the presence of the base या एल्कलाई, बेस या एल्कलाई से हाइड्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन करते हैं, बेस एल्कलाई एक ही बात होती है। तो जो हमें जिलेटिन ऑब्टेन होगा, इससे हमें जो जिलेटिन ऑब्टेन होगा वो हमारा कौन सा होगा, टाइप बी जिलेटिन ऑब्टेन होगा हमें। कौन सा दोस्तों, टाइप बी जिलेटिन हमें ऑब्टेन होगा। Clear, clear, type B gelatin obtain होगा। और टाइप बी जिलेटिन की वही कंडीशन है, जिलेटिन मतलब प्रोटीन मॉलिक्यूल, प्रोटीन मॉलिक्यूल मतलब कैटायन और एनायन दोनों चार्ज कैरी करता है, लेकिन एक पर्टिकुलर पीएच पर जाकर एक कैटायन और एनायन क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। उस पर्टिकुलर पीएच को हम बोलते हैं आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट या आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पीएच। और इस आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पीएच पर net movement of the protein molecule या अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है बाय the electrophoresis. Electrophoresis, आ, उस पर प्रभावी नहीं होगी, इफेक्टिव नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए टाइप बी जिलेटिन का जो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जो पीएच मिलता है वो बेसिक पीएच पर मिलता है। तो यहाँ पर देखें basic pH, oh sorry acidic pH पर मिलता है। और एसिडिक पीएच में भी अगर आप बात करें तो एसिडिक पीएच में भी अगर बात करें तो देखिए ध्यान से देखिएगा, देखिए टाइप बी बेसिक बेस से ट्रीट करके हम ऑब्टेन कर रहे हैं, तो इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जो होगा आपका, इसका किस-, कितना मिलेगा, पीएच 4.7 पर मिलेगा। यहाँ पर देखिए ये तो होगा नहीं, ये भी बहुत ज़्यादा, अ, एसिडिक हो गया, ये भी बहुत ज़्यादा क्या हो गया, ये थोड़ा सा ज़्यादा एसिडिक, अ, थोड़ा सा कम एसिडिक हो गया। तो यहाँ पर अगर देखें बात करें तो एग्जैक्ट अगर हम बात करें तो पीएच 4.7 पर, पीएच 4.7 पर आपको क्या मिलेगा, इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट मिलेगा, कौन सा, टाइप बी जिलेटिन का। यस, चलिए दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, तो हम लोग देखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 9, answer B. Bloom strength is use to check the quality of. Bloom strength एक वर्ड बहुत पूछा जाता है, ब्लूम स्ट्रेंथ, बहुत सारे क्वेश्चंस मैं कराऊँगा आपको इसमें। तो ब्लूम स्ट्रेंथ के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए। ये क्वेश्चन GPAT 2010 में, ESIC 2016 में, एम्स में और, अ, आपका मोहल्ला क्लिनिक में भी पूछा गया है। तो बहुत सारे एग्जाम से पूछा गया। Bloom strength, Bloom strength word याद रखना, ब्लूम स्ट्रेंथ। यहां पर अगर बात करें स्ट्रेंथ की बात करें तो जेलिंग एजेंट जो होता है, याद ध्यान दीजिएगा, जो जेलिंग एजेंट होता है, जिनमें जेलिंग, जेलिंग प्रॉपर्टी होती है, उनके लिए उनकी स्ट्रेंथ को मेजर करने के लिए हम एक टर्म यूज करते हैं, एक इंडेक्स यूज करते हैं, उस टर्म, टर्म को बोलते हैं ब्लूम स्ट्रेंथ। तो यहां पर देखिए जेलिंग एजेंट कौन सा है, लैक्टोज। लैक्टोज क्या है आपका, डाइल्वेंट होता है, तो ये हो नहीं सकता, डाइल्वेंट के जैसे यूज करते हैं। एम्प्यूल, एम्प्यूल तो पैकेजिंग मटेरियल है, तो ये भी नहीं हो सकता। हार्डनेस ऑफ टैबलेट, ये तो क्वालिटी कंट्रोल पैरामीटर है। तो यहाँ पर क्या बचता है, सीधा सीधा एक ही ऑप्शन बचता है, जिलेटिन। ऐसे आपको पता है जिलेटिन क्या होता है, जेलिंग एजेंट होता है। तो जिलेटिन की कोहेसिव स्ट्रेंथ को बताने के लिए या रिजिडिटी को बताने के लिए एक इंडेक्स दिया गया जो कि इसकी यूनिट ग्राम में होती है, उसको बोलते हैं हम ब्लूम स्ट्रेंथ। तो करेक्ट आंसर हमें क्या मिल जाएगा, डी दिल्ली। क्या मिल जाएगा, डी दिल्ली। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, यस। तो यहाँ पर एक लंबा चौड़ा सा स्टेटमेंट लिखा हुआ है जो कि गेट 2004 में पूछा गया क्वेश्चन है। The measure of cohesive strength of the cross linking that occurs between the gelatin molecule and is proportional to the molecular weight of the gelatin is so called. Option A Bloom strength, option B viscosity, option C surface tension और ऑप्शन डी पार्टीशन कोएफिशिएंट। तो चलिए यहां पर देखिए ये जो ये आपको दिखाई रही दिखा दे रहे जिलेटिन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, तो सरफेस टेंशन या पार्टीशन कोएफिशिएंट जैसा तो ऑप्शन होगा नहीं। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, विस्कोसिटी और ब्लूम स्ट्रेंथ। विस्कोसिटी अगर बात करें, विस्कोसिटी किसका मेजर है, किसको बताता है, ये मॉलिक्यूलर चेन लेंथ को बताता है। बेसिकली अगर बात करें किसको बताता है, मॉलिक्यूलर चेन लेंथ को बताता है। ओके, अब यहां पर हम ब्लूम स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहे हैं। ब्लूम स्ट्रेंथ जैसे कि पिछले वाला क्वेश्चन था, जो जेलिंग एजेंट होता है उसकी स्ट्रेंथ को बताने के लिए हम क्या दिया, एक इंडेक्स दिया हम लोगों ने, एक पैरामीटर दिया, उस पैरामीटर को नाम दिया हम लोगों ने ब्लूम स्ट्रेंथ। क्या होता है बेसिकली बात करें, जो आपका जिलेटिन, जिलेटिन जो मॉलिक्यूल होता है, जिलेटिन मॉलिक्यूल की ऐसी चेन रहती है और ये जो चेन दिख रही है आपके जिलेटिन मॉलिक्यूल की, मिलकर आपका जिलेटिन मॉलिक्यूल बना रहे हैं, जिलेटिन कंपाउंड बना रहे हैं, इनके बीच क्रॉस लिंकिंग को, ठीक है ना, ये देखिए gelatin molecule linking that occurs cohesive strength of cross cross linking, cohesive strength जो जिलेटिन मॉलिक्यूल के बीच में जो कोहेसिव स्ट्रेंथ होती है, कोहेसिव स्ट्रेंथ का मतलब होता है सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल्स के बीच में लगने वाला स्ट्रेंथ या सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल में लगने वाले फोर्सेस, उसको क्या बोलते हैं, कोहेसिव स्ट्रेंथ। तो यहाँ पर बात हो रही है cohesive strength of cross linking between the gelatin molecule, मतलब जिलेटिन मॉलिक्यूल के बीच, जिलेटिन मॉलिक्यूल्स हैं, जिलेटिन मॉलिक्यूल है, उनके बीच कोहेसिव स्ट्रेंथ की क्रॉस लिंकिंग को एक्सप्रेस करने के लिए जो हम टर्म यूज करते हैं, जो पैरामीटर हम बताते हैं, जो इंडेक्स हम यूज करते हैं, उसको बोलते हैं ब्लूम स्ट्रेंथ। ये मॉलिक्यूलर वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ये मॉलिक्यूलर वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब फिक्स नहीं होता। जैसे जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता जाता है आपका, आ, किसका, जिलेटिन मॉलिक्यूल का, उसी तरीके से इसका ब्लूम स्ट्रेंथ भी बढ़ता जाता है। ब्लूम स्ट्रेंथ जो होता है आपका रिजिडिटी का मेजर भी होता है, रिजिडिटी का पैरामीटर होता है, रिजिडिटी का इंडेक्स होता है, रिजिडिटी को एक्सप्रेस करता है। जितना ज्यादा ब्लूम स्ट्रेंथ होता है उतना ज्यादा रिजिडिटी होता है। तो यहाँ पर देखिए जिलेटिन मॉलिक्यूल के बारे में, जिलेटिन मॉलिक्यूल की क्रॉस लिंकिंग को बताने के लिए जो इंडेक्स यूज करते हैं उसका नाम होता है ब्लूम, ब्लूम स्ट्रेंथ। और साथ ही साथ ये आपके मॉलिक्यूलर वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जिलेटिन मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूलर वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, कॉस्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। कॉस्ट जितनी मतलब ब्लूम स्ट्रेंथ जितना ज्यादा होगा कॉस्ट उतनी ज्यादा होगी। क्वालिटी के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, क्वालिटी जितनी अच्छी होगी ब्लूम स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा होगी। तो चलिए बहुत सारी बातें देख ली हमने जिलेटिन मॉलिक्यूल के बारे में। अब, अब आगे क्वेश्चन हमारे लिए बड़े इजी होने वाले हैं। चलिए answer A Bloom strength. Next question पर बात करते हैं। चलिए क्वेश्चन थोड़ा पलट के पूछ लिया। देखिए पहले गेट 2000 कहां पर आया था, गेट 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। अब जो क्वेश्चन पूछा गया GPAT 2022 में पूछा गया है और ये उल्टा थोड़ा पलट के पूछ लिया, ठीक है, थोड़ा सा काट छाट के पूछ लिया। देखिए क्वेश्चन रिपीट होते हैं, इससे हमें साबित हो रहा है क्वेश्चन रिपीट होते हैं। In capsule making the Bloom strength of gelatin is proportional to the molecular weight of the gelatin. सही बात है, ये क्वेश्चन आधा वहां से क्वेश्चन में से आधा क्वेश्चन उठा लिया और ब्लूम स्ट्रेंथ को भी उठा लिया आंसर में से, ऑप्शंस में से। Bloom strength is of gelatin is directly proportional to the molecular weight of the gelatin and is a measure of, yes ये यहां पर एक नई चीज, it is the measure of, किसका मेजर था? अब तो आप फटाफट लगा, किसका मेजर है, किसको बता रहा है? Cohesive strength of the solid molecule, cohesive strength of the cross linking that occurs between gelatin molecule, adhesive strength of gelatin with dipping pins, adhesive strength of gelatin with other polymers. तो यहाँ पर क्लियर है। अभी लास्ट क्वेश्चन में हम लोगों ने डेफिनेशन पढ़ी थी, ये वाली definition, the Bloom strength is the expression of the cohesive strength of cross linking that occurs between the gelatin molecule, so called Bloom strength. इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, B. B is the right answer. Okay, चलिए B is the right answer.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The bloom strength of capsule should be in the range. अच्छा ये भी याद रखना जरूरी है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा ब्लूम स्ट्रेंथ की यूनिट क्या होती है, ग्राम होती है। क्या किसमें होती है, ग्राम। तो यहाँ पर ऑप्शंस देखते हैं और ऑप्शंस के हिसाब से हमें थोड़ा सा याद करके रखना पड़ेगा क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन देखे जाते हैं। 100 टू 300 ग्राम, 10 टू 30 मिलीग्राम, तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, मिलीग्राम में नहीं होता, ग्राम में होता। 100 टू 150 ग्राम, 150 टू 250 ग्राम। तो यहाँ पर देखिए जो करेक्ट जो रेंज है वो हमारे पास ये, ये वाली रेंज होती है। इस ब्लूम स्ट्रेंथ का जिलेटिन हम लोग कैप्सूल मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज करते हैं। इस ये वाले ब्लूम स्ट्रेंथ वाला, लो ब्लूम स्ट्रेंथ वाला सॉफ्ट जिलेटिन बनाने के लिए और हाई ब्लूम स्ट्रेंथ वाला जिलेटिन मॉलिक्यूल बनाने, सॉरी हाई ब्लूम स्ट्रेंथ वाला जिलेटिन हार्ड जिलेटिन कैप्सूल बनाने के लिए यूज करते हैं। तो या, याद रखना, लो ब्लूम स्ट्रेंथ वाले से क्या बनता है आपका सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल, और हाई ब्लूम स्ट्रेंथ से क्या बनता है आपका हार्ड जिलेटिन कैप्सूल। एच से हाई, हाई एच से हाई मतलब एच फॉर हार्ड, हार्ड से हाई, तो ऐसे याद रख लीजिए। चलिए correct answer Delhi. The physical properties such as gel strength and viscosity of gelatin are express. Yes, ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से पूछ लिया गया है। Physical properties such as gel strength and viscosity of gelatin, stiffness factor, partition coefficient, bloom strength, pH and pK value. तो डेफिनेटली इतना सारा डिस्क्रिप्शन हमने देखा कि जेल स्ट्रेंथ को बताने के लिए हम एक पैरामीटर या एक इंडेक्स या हम एक मेजर यूज करते हैं, उस मेजर को क्या नाम देते हैं हम, ब्लूम स्ट्रेंथ नाम देते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C. C is the right answer. Okay, bloom strength is correct answer. Bloom strength is related to, चलिए दूसरे तरीके से पूछ लिया गया, जी छोटा सा क्वेश्चन करके पूछ लिया गया। देखिए आपके मन में ये चल रहा होगा कि सर क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, बार बार एक जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों मैंने इसलिए दिया, इन क्वेश्चन को एक साथ रख सकता था, लेकिन क्या इन क्वेश्चन में थोड़े थोड़े चेंजेस किए गए। तो इन क्वेश्चंस को बताने का इंटेंशन ये था कि देखो दोस्तों क्वेश्चन में क्या हेर फेर करके दोबारा पूछे जा सकते हैं। आंसर आपको पता है, एक क्वेश्चन के डिस्क्रिप्शन में आपके आके के सारे आंसर क्लियर हो जाएंगे, लेकिन ये भी तो जानना जरूरी है हमें कि क्वेश्चन किस तरीके से आ सकते हैं मॉडिफिकेशन करने से। अब ब्लूम स्ट्रेंथ का छोटा सा क्वेश्चन झारखंड डीआई एग्जाम में पूछा गया है। Cohesive strength of cross linking that occurs between gelatin molecule, the higher the bloom strength the more is the capsule stability, cost of gelatin is directly proportional to the bloom strength. देखिए इसमें एक करेक्ट स्टेटमेंट पूछे गए हैं ब्लूम स्ट्रेंथ के बारे में, तो ये तो बिल्कुल करेक्ट है, उसकी डेफिनेशन को बता रहा है cohesive strength of cross linking that occurs between gelatin molecule. दूसरा मैंने कॉस्ट के बारे में बताया था, cost is directly proportional to the bloom strength. एक तीसरा पॉइंट जो कि मैंने नहीं बताया था, बात के लिए रख छोड़ा था, इसमें बताने जा रहा हूं, जो आपका ब्लूम स्ट्रेंथ जितना ज्यादा होगा कैप्सूल की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। मतलब कह सकते हैं B S is proportional to the stability, stability के भी प्रोपोर्शनल होता है। एक पॉइंट और मिल गया मैं। तो ब्लूम स्ट्रेंथ से जितने सारे पॉइंट्स हो सकते हैं वो सब कुछ कवर कर लिए, तो हमारा ब्लूम स्ट्रेंथ से रिलेटेड जो भी अगर क्वेश्चन आएगा तो डेफिनेटली वो हमसे बच के नहीं जा पाएगा, हम उसको फोड़ देंगे। चलिए तो यहां पर आंसर क्या होने वाला, डी दिल्ली। ओके, चलिए, तो इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन, लास्ट इस लेक्चर का है, सीरीज लास्ट नहीं हुई है, कैप्सूल अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी बहुत सारे पार्ट बाकी हैं। चलिए इस क्वेश्चन को हँसी खुशी में करते हैं। Bloom strength of gelatin is normally, इसमें थोड़े से वैल्यूज बदल दी, 50 ग्राम, 200 टू 240 ग्राम, 400 ग्राम, 500 ग्राम। तो डेफिनेटली उसमें कितना था, 150 से 250 था। यस, तो यहाँ पर अगर देखें थोड़ा सा ऑप्शंस बदल दिए, यहाँ पर 200 से 240 कर दिया। तो आप घबराइएगा नहीं, ये ऑप्शन भी सही है 240। आप ये सोचोगे सर उसमें तो 150 से 240 बताया था आपने, 250 यहाँ पर तो है ही नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये नियर अबाउट तो है, नियर अबाउट 200 टू 240 ग्राम। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी। यस, तो थैंक यू सो मच आपका इतनी अटेंशन के साथ में लेक्चर को अटेंड करने के लिए, सुनने के लिए, और इसी तरीके से आप हमसे जुड़े रहिए और इस सीरीज का मैक्सिमम एडवांटेज लेते रहिए। Thank you so much, take care, bye bye.